हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब लोग। आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करने वाली हूँ gujiya recipe, जिसके लिए आपको डो बनाने की ज़रूरत नहीं है। बहुत ही आसानी से और बहुत फटाफट बनते हैं और इतना ज़्यादा क्रिस्पी बनते हैं ना, उसी के साथ साथ बहुत ज़्यादा टेस्टी भी बनते हैं। तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। सबसे पहले यहाँ पे हम डालेंगे थ्री टीस्पून घी और फिर यहाँ पे हम ऐड करेंगे काजू और अनमोल्ड और इसे हम हल्का सा फ्राई कर लेंगे। ये जो gujiya बन रही है ना फ्रेंड्स, बहुत ज़्यादा क्रिस्पी है, बहुत ज़्यादा टेस्टी है और फटाफट से आप बहुत सारे बना सकते हैं। तो जैसे ये हल्का सा फ्राई हो जाएगी इसे हम निकाल लेंगे और सेम पैन में यहाँ पे हम डाल देंगे सूजी। तो यहाँ पे मैंने आधा कप सूजी ली है। सूजी को हमें बहुत अच्छे से फ्राई करना है, फ्लेम को बिल्कुल लो रखना है। सूजी हमेशा फ्राई करते वक्त फ्लेम को लो रखें और लो फ्लेम में इसे अच्छे से भून लें। जैसे सूजी बढ़िया सी भून जाएगी ना, आप देख सकते हैं इसमें से इसके कलर भी चेंज हो जाएगी, बढ़िया सी खुशबू भी आएगी। तो यहाँ पे मैंने जैसे जितना सूजी ली है उसी काप से मैंने उतना नारियल भी ली है और इसे हम अच्छे से मिक्स करेंगे। ये मैंने फ्रेश नारियल ली है, अगर आपके पास नारियल की बुरा है वो आप इस्तेमाल कर सकते हैं जो ड्राई होता है, या फ्रेश नारियल है वो भी आप यूज़ कर सकते हैं। अच्छे से मिलाने के बाद फिर यहाँ पे हम ऐड करेंगे मावा। यहाँ पे मैं मवा ले रही हूँ फ्रेंड्स, तो मवा अगर आपके पास है तो आप यूज़ करें, वरना मवा की जगह आप मिल्क पाउडर और मिल्क यूज़ कर सकते हैं जो बहुत ज़्यादा टेस्टी बनते हैं। जैसे यहाँ पे मैंने एक कप मावा ली है, देख सकते हैं, अच्छे से मिला देंगे। मावा में बटर रहते हैं जिसकी वजह से ये पैन छोड़ते हैं और बहुत अच्छे से मिक्स भी होते हैं। और उसी के साथ साथ ये जो gujiya की स्टफिंग बन रही है ना, बहुत ज़्यादा टेस्टी बनते हैं। लेकिन मवा अगर आपके पास नहीं है तो मिल्क का इस्तेमाल आप कर सकते हैं या मिल्क पाउडर भी यूज़ कर सकते हैं। इसी के साथ साथ मैं यहाँ पे इस्तेमाल कर रही हूँ पिसी हुई चीनी, जो मैंने थ्री टीस्पून ऐड की है। मवा में मिठास रहती है तो चीनी मैं यहाँ पे थोड़ा सा कम यूज़ करूँगी, आप चेक करने के बाद चीनी ज़्यादा यूज़ कर सकते हैं। तो मैं यहाँ पे अच्छे से इसे मिक्स करूँगी। अच्छे से मिक्स करने के बाद यहाँ पे जो ड्राई फ्रूट्स हमने पहले से ही फ्राई करके रखा था मिक्सिंग बाउल में, इसकी हमने पेस्ट बना ली है दरदरा सा, और इसे भी इसके साथ डाल के हम इसे अच्छे से मिलाएंगे। तो आप फ्रेंड्स देख सकते हैं बहुत ही फटाफट स्टफिंग बन के रेडी है। इसी के साथ साथ इसके सीड्स भी हम बहुत ही जल्दी फटाफट बना लेंगे। एक कप maida, तो यहाँ पे आपको मेज़रमेंट सही रखना ज़रूरी है।
इसी के साथ यहाँ पे हम डाल देंगे एक कप पानी और फिर एक बार मिक्स करके देखेंगे। अगर लगता है बैटर गाढ़ा है तो यहाँ पे हम और पानी का इस्तेमाल करेंगे। तो और यहाँ पे मैंने आधा कप जैसा पानी इस्तेमाल की है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं फ्रेंड्स, मैंने एक कप maida लिया था और उसी कप से मैंने डेढ़ कप पानी का इस्तेमाल की है। तो बैटर की जो क्वांटिटी है वो बिल्कुल सही होना ज़रूरी है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं, यहाँ पे मैंने हाफ टी स्पून सॉल्ट ऐड करूँगी। उसी के साथ साथ टू टीस्पून यहाँ पे मैंने ऑयल डाला है। अच्छे से और एक बार फाट लेंगे। ये जो बैटर है आप देख सकते हैं बहुत ज़्यादा स्मूथ है, इसमें लम्स वगैरह कुछ नहीं है और बहुत अच्छे से मिक्स हुआ है। तो इसकी जो क्वांटिटी है वो मैं आपको दिखाती हूँ। तो इसके क्वांटिटी सही रखना है, बहुत ज़्यादा पतली भी नहीं रखना है और ना ही बहुत ज़्यादा गाढ़ी नहीं रखना है। और इसी तरीके से अच्छे से फेंटना है ताकि जो बटर है बिल्कुल स्मूथ बने। तो चलिए अब हम इसके सीड्स बनाते हैं। तो यहाँ पे मैंने एक नॉन स्टिक की पैन ली है और कुछ इस तरीके से इसकी मैं साइज रखूँगी, आप देख सकते हैं। बहुत ज़्यादा बड़ा अगर एक बार में आप बना लेंगे तो चार पाँच एक बार में आप बना सकते हैं। ऐसे छोटी छोटी पूरी के जैसा बना लेना है और फिर ये आप देख सकते हैं कितनी बढ़िया सी बन रही है। अगर दो लोग gujiya बना रहे हैं ना तो बहुत ही आसानी से बन जाते हैं। एक जो है वो चना सीड्स बनाते जाइए और दूसरा जो है वो स्टफिंग भरते जाइए। तो ऐसे ही हमें इसे बना लेना है और ऐसे बनाने के बाद इसके अंदर हम स्टफिंग डालेंगे। तो यहाँ पे हमें और एक बाउल में लेना है टू टीस्पून maida और यहाँ पे हम पानी डाल के इसकी एक पतली से घोल बना के रखेंगे। स्टफिंग डालने के बाद इसे हम साइड से लगाएंगे ताकि जो स्टफिंग है बिल्कुल भी बाहर नहीं आए। तो यहाँ पे देखिए ऐसे gujiya बनाने की जो मोल्ड है वो हमने ली है, ऐसे इसमें रखेंगे और उसके बाद इसके अंदर स्टफिंग रखेंगे और जो मैदे की स्टफिंग है ना वो हम किनारा से इस तरीके से लगा देंगे और फिर इसे हम फोल्ड करेंगे। ये और कांची से इसकी जो किनारा है वो हम काट कर लेंगे, लेकिन अभी ये बहुत गर्मा गर्म नरम भी रहती है, आप इसे हाथों में से भी काट कर सकते हैं। ऐसे अगर दबाएंगे ना तो ये कट जाएगी, वरना आप नाइफ से इस तरीके से काट कर लीजिए, आप देख सकते हैं। अगर आपके पास मोल्ड नहीं है तो कुछ इस तरीके से जो स्टफिंग है आप रखें, साइड से ऐसे मैदे की गोल लगा लें और फिर इसे फोल्ड कर दें। इसमें से भी बहुत बढ़िया gujiya बन जाते हैं और बहुत ही आसानी से बना सकते हैं। दो लोग अगर आप बनाते हैं ना तो फटाफट बन जाते हैं। और उसके बाद इसे फटाफट से हम फ्राई कर लेंगे। जैसे ही हम इसे फ्राई करेंगे ना, शुरू में फ्लेम को बिल्कुल लो रखेंगे और बाद में फ्लेम को हम मीडियम रखेंगे। मीडियम फ्लेम में ही हमें इसे फ्राई करना है, बहुत ज़्यादा हाई फ्लेम में इसे फ्राई नहीं करना है, वरना ये उतना ज़्यादा क्रिस्पी नहीं बनते हैं। मीडियम फ्लेम में अगर आप फ्राई करेंगे ना तो इसके ऊपर की जो लेयर है वो भी देखने में बहुत अच्छी लगती है, तो हाई फ्लेम में इसे फ्राई नहीं करें। इस तरीके से पलटते हुए दोनों साइड को हमें अच्छे से फ्राई कर लेना है। बहुत ज़्यादा क्रिस्पी बनते हैं फ्रेंड्स, और एक बार बनाने के बाद आप इसे हफ्ते तक आप इसे खा सकते हैं, लेकिन किसी भी एयर कंटेंट्स बॉक्स में आपको रखना है और एक हफ्ते तक आप इसे इंजॉय कर सकते हैं। तो आप इसे फटाफट बना सकते हैं और बहुत ही ज़्यादा क्रिस्पी है और उसी के साथ साथ बहुत ज़्यादा आसानी से आप इसे बना सकते हैं। तो इस तरीके से लगातार पलटते हुए इसे फ्राई करना है। जैसे इसकी कलर बढ़िया सी गोल्डन आ जाएगी ना, तो इसे निकाल लेना है। तो ये आप देख सकते हैं कितनी आसानी से बन रही है और इसकी टेस्ट भी बढ़िया है। तो बस इसे हम ऑयल में से निकालेंगे और बाकी हम सेम प्रोसेस में ऐसे ही फ्राई कर लेंगे। तो ये आप देख सकते हैं कितनी बढ़िया gujiya बनके रेडी है। आप भी ऐसे ही बनाए फटाफट और अपना होली जो है ना वो एंजॉय करें। इसी तरीके से gujiya बना के आप पहले से रख सकते हैं एक दो दिन पहले और फिर आप इसे एंजॉय कर सकते हैं। बहुत ज़्यादा टेस्टी है और उसी के साथ साथ ये मैं आपको तोड़ के दिखाती हूँ कितनी ज़्यादा क्रिस्पी है। ऊपर की लेयर जो है ना वो बहुत ही बढ़िया लगती है खाने में। तो आप भी इसे एक बार इसी प्रोसेस में ट्राई कीजिए, सबको ये बहुत ज़्यादा पसंद आती है। आज की रेसिपी ज़रूर ट्राई करें। इजी रेसिपी देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।